So hey guys, welcome back to a new video. एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो गाइज आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि हम नॉकडाउन एनिमी को हेडशॉट के साथ फिनिश कैसे कर सकते हैं। इसके ऊपर मैंने एक दो शॉर्ट वीडियोस भी बनाई थी, उनमें भी आपने कमेंट्स किए थे कि भाई इसके ऊपर एक फुल वीडियो भी बना दो। और अगर आप किसी एनिमी को वन टैप के साथ ही नॉकडाउन करते हो और उसके बाद वन टैप के साथ ही फिनिश करते हो तो वो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। और अगर आपको कोई ऑब्जर्व से देख रहा होगा तो वो भी खुश हो जाएगा और कहेगा कि भाई कितना ज़्यादा प्रो प्लेयर है, इसने तो वन टैप के साथ इसको डाउन किया और वन टैप के साथ ही फिनिश किया। ये ट्रिक सीखना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट वाला काम हो सकता है। और आपने काफ़ी सारे पीसी प्लेयर्स को देखा होगा, काफ़ी सारे यूट्यूबर्स को देखा होगा जो वन टैप के साथ एनिमीज को डाउन करते हैं और उसके बाद वन टैप के साथ ही फिनिश करते हैं। तो मैं आपको ट्रिक के बारे में बता देता हूँ, वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं खींचेंगे और मैं आपको Handcam भी दिखाने वाला हूँ, तो एंड तक वीडियो को देख लेना। मैं आपको एंड में Handcam भी दिखाऊंगा। तो चलो फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज मैं आपको दो ट्रिक्स के बारे में बताऊंगा, व्हाइट एम के साथ और रेड एम के साथ। तो सबसे पहले मैं आपको व्हाइट एम वाली ट्रिक के बारे में बता देता हूँ। आप इसका यूज क्लोज रेंज और थोड़ा सा मिड रेंज में कर सकते हो। तो सिंपल से स्टेप्स हैं, अपने एम को एनिमी से दूर रखना है। जैसे कि सामने मेरा एनिमी है और मैंने अपने एम को इससे थोड़ा सा दूर रखा है। उसके बाद अपने फायर बटन को इसके हेड की साइड जोर से ड्रैग कर देना है और इसे इजीली वन टैप हेडशॉट लग जाएगा। थोड़ा सा प्रैक्टिस आपको करना पड़ेगा, पर धीरे धीरे आप सीख जाओगे। और गाइज आपने ज़्यादातर टाइम इसी साइड को चूज करना है। आपका एम यहाँ पे होना चाहिए, आपका एनिमी राइट साइड होना चाहिए, क्योंकि राइट साइड को ड्रैग करना थोड़ा सा ईजी होता है। आपने जोर से फायर बटन को एनिमी के हेड की साइड को खींच देना है, इजीली हेडशॉट लगेगा। जैसे कि यहाँ पे देखो मेरा एनिमी काफी ज्यादा क्लोज है, मैंने अपने एम को व्हाइट एम कर दिया, एनिमी मेरा राइट साइड है और मैंने जोर से इसके हेड की साइड को फायर बटन को ड्रैग किया, इसे इजीली वन टैप हेडशॉट लग गया। स्टार्टिंग में आपने इसी ट्रिक को फॉलो करना है। एम आपका व्हाइट होना चाहिए, एनिमी आपका होना चाहिए राइट साइड। उसके बाद अपने फायर बटन को उसके हेड की साइड को जोर से ड्रैग करना है, उसे इजीली वन टैप हेडशॉट लगेगा। तो अभी मैं आपको मिड रेंज में ही बता देता हूँ कि आप मिड रेंज में अपने एनिमीज को हेडशॉट के साथ और हेडशॉट के साथ ही फिनिश कैसे कर सकते हो। तो मिड रेंज में आपने सबसे पहले अपने एम को रेड कर देना है और जिस साइड एनिमी का हेड है उस साइड आपने फायर बटन को ड्रैग कर देना है और एनिमी को इजीली वन टैप हेडशॉट लग जाएगा। और गाइज कई बार ऐसा भी होता है कि हम सही ट्रिक का यूज करते हैं बट फिर भी हमारा नोक एनिमी को वन टैप हेडशॉट नहीं लग पाता है। तो ऐसा अगर आपके साथ होता है तो आपने डीमोटिवेट नहीं होना है, क्योंकि ऐसा मेरे साथ भी होता है, आप बैकग्राउंड में देख ही सकते हो। पर फिर मेरा लास्ट बुलेट पे वन टैप हेडशॉट लग जाए। मतलब कि आपने ट्राई करने से कभी भी पीछे नहीं हटना है। फिर एक टाइम ऐसा आएगा जब आप हर बार नोक एनिमी को वन टैप हेडशॉट मार पाओगे। और गाइस मिड रेंज में आपने सिंपल सी ट्रिक को फॉलो करना है, एनिमी को वन टैप हेडशॉट मारो और उसके बाद रेड एम करो, जिस साइड एनिमी का हेड है उस साइड को ड्रैग करो। और गाइस इस ट्रिक का यूज आप ऑटो गन्स के ऊपर भी कर सकते हो, उनसे भी नोक एनिमी को वन टैप हेडशॉट्स लग जाएंगे। तो अभी मैं आपको Handcam दिखा देता हूँ। Handcam को आप अच्छे से देख लेना कि किस तरीके से मैं ड्रैग कर रहा हूँ। और गाइस Handcam की क्वालिटी पे मत जाना, क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा बेकार है। आप सिर्फ ये देखो कि किस तरीके से ड्रैग करना है, कितनी स्पीड के साथ ड्रैग करना है और कैसे करना है। और गाइज आपने ज़्यादातर टाइम यही ट्राई करना है कि जो आपका एनिमी है वो आपकी राइट साइड आए, क्योंकि राइट साइड को ड्रैग करना थोड़ा सा ईजी होता है और आप मैक्सिमम टाइम राइट साइड को वन टैप हेडशॉट मार सकते हो, मतलब कि नोक एनिमी को हेडशॉट मार सकते हो। तो मैंने आपको ट्रिक के बारे में भी बता दिया, मैंने आपको Handcam भी दिखा दिया। तो फिर जल्दी से वीडियो को लाइक भी कर दो और अगर कोई नया बंदा देख रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो।
और गाइस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर से शेयर कर देना। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।